ऊंचाई एवं दूरी। कभी-कभी हमें किसी मीनार, वृक्ष, भवन की ऊंचाई अथवा एक प्रकाश स्तंभ से जहाज की दूरी, एक नदी की चौड़ाई इत्यादि ज्ञात करने की आवश्यकता होती है। हम उन्हें सटीकता से नाप नहीं सकते, यद्यपि हम उन्हें त्रिकोणमितीय अनुपातों के उपयोग से ज्ञात कर सकते हैं। दृष्टि रेखा। जब हम धरती पर खड़ी कोई वस्तु देखते हैं तो हमारी दृष्टि रेखा हमारी आंख से उस देखे जाने वाली वस्तु तक की रेखा है। उन्नति कोण। जो कोई वस्तु हमारी आंखों के क्षैतिज रेखा से ऊपर स्थित होता है तो उस वस्तु को देखने के लिए हमें अपना सर ऊपर की ओर उठाना पड़ता है। इस प्रक्रिया में हमारी आंखें एक कोण में चालित होते हैं जिसे उन्नति कोण कहते हैं। अवनमन कोण। जब वस्तु जमीन पर हो एवं दर्शक एक भवन पर हो तब वह वस्तु दर्शक के आंखों के स्तर के नीचे स्थित होता है। दर्शक को उस वस्तु को देखने के लिए सर नीचे झुकाना पड़ता है। ऐसा करने में उसकी आंखें एक कोण में चालित होते हैं जिसे अवनमन कोण कहते हैं। आइए इसे एक उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। उदाहरण, किसी स्तंभ के आधार के जमीन पर 18 फीट दूर किसी बिंदु से उस स्तंभ के शीर्ष तक का उन्नति कोण 45 अंश है। उस ध्वजा स्तंभ की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। आइए इसे इस प्रकार चरण दर चरण हल करते हैं। चरण एक, आइए पहले स्थिति को देखते हैं। चरण दो, मान लेते हैं ध्वज स्तंभ की ऊंचाई x है। चरण तीन, त्रिकोण ABC से tan 45 अंश बराबर x बटा अठारह क्योंकि tan theta बराबर BC बटा AB। चरण चार, इसका तात्पर्य है x बराबर 18 गुणा tan 45 अंश बराबर 18 गुणा 1 बराबर 18। चरण पांच, अतः ध्वजा स्तंभ लगभग 18 फीट ऊंचा है। कुछ और उदाहरण। उदाहरण, एक व्यक्ति एक नदी के तट पर खड़े होकर देखता है कि नदी के दूसरे तट पर स्थित एक वृक्ष के शीर्ष पर बना उन्नति कोण 60 अंश का है। जब वह तट से 40 मीटर दूर चला जाता है, वह उन्नति कोण को 30 अंश का पाता है। उस वृक्ष की ऊंचाई एवं नदी की चौड़ाई ज्ञात कीजिए।
हल, मान लेते हैं कि वृक्ष की ऊंचाई y है एवं नदी की चौड़ाई x है। CD बराबर 40 मीटर, त्रिकोण ABD में tan 30 अंश बराबर AB बटा BD क्योंकि tan 30 अंश 1 बटा वर्गमूल तीन अतः 1 बटा वर्गमूल तीन बराबर y बटा x जोड़ 40, जिसका तात्पर्य है x जोड़ 40 बराबर y गुणा वर्गमूल तीन, इसे समीकरण एक मान लेते हैं। अब त्रिकोण ABC में tan 60 अंश बराबर AB बटा BC क्योंकि tan 60 बराबर वर्गमूल तीन अतः वर्गमूल तीन बराबर y बटा x, जिसका तात्पर्य है y बटा x गुणा वर्गमूल तीन, इसे समीकरण दो मान लेते हैं। अब समीकरण दो से एक में y का मान रखने पर हमें प्राप्त होता है x जोड़ 40 बराबर x वर्गमूल तीन गुणा वर्गमूल तीन बराबर तीन एक्स या 40 बराबर दो एक्स, जिसका तात्पर्य है x बराबर 20 मीटर। अब x के मान को समीकरण दो में रखने से हमें मिलता है y बराबर x गुणा वर्गमूल तीन या 20 गुणा वर्गमूल तीन, अतः वृक्ष की ऊंचाई बराबर 20 वर्गमूल तीन एवं नदी की चौड़ाई बराबर 20 मीटर है।